नमस्कार दोस्तों आप सभी वेट कर रहे थे डियूडेट एक्स्टेंशन का वो नोटिफिकेशन अभी आ गई है तो अभी हम लोग देख रहें ट्विटर पेज पेज जहां पे इंकम टैक्स ने ऑफिशली डिकलेर कर दिया है कि डियूडेट एक्स्टेंशन हो गी है तो अ अभी मैं आपको बता देता हूं तो पहला पॉइंट जो है वह है जो ऑडिट केस थी जिनका डियूडेट था 31 जैन वाला वह फॉर्दर एक्स्टेंशन करके 15 फेब 2021 करके दिया हुआ है यह बात सेकेंड पॉइंट जो है फॉनिश रिपोर्ट इन रिस्पेक्ट आप इस बीन फॉर्दर एक्सेंड देट तो 15 फेबरुवरी 2021 कि थर्ड पॉइंट देट फॉनिशिंग इंकम टैक्स रिटर्न फॉर्ड पॉर्ड असेस्मेंट यर 2021 फॉर्द अधर टैक्सपेयर जिनका डिव डेट था 31 डिसेंबर 2020 विच आज बीन फॉर्दर एक्सेंड देट 4th point 8, the due date for furnishing various audit reports under the act including tax audit report and report in respect of international pacified domestic transaction for the assessment year 2020-21 has been further extended to 15 January 2021. The last date of making declaration under Vivaat Se Vishwa Scheme has been extended to 31 Jan 2020 to 31 December from 21 December 2020. The due date passing order Vivaat Se Vishwa Scheme which has required to be passed 30 January 2021 has been extended to 31 Jan 2021. The due date passing order is insurance of notice by the authorities under the Direct Tax and Bainami Act which are required to be passed issued made by the 31st March 2020 has also been extended to 31st March 2021. तो में जो था जो नॉर्मल टाइक्सपेयर के होता है वो थोड़ा सा रिलिफ दिया गया है तो मैं आशा करता हूँ आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और यह नोटिफिकेशन का जो है वो आप अपने दोस्तो के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी थोड़ा रिलिफ में आ जाए और दोस दिन का जो उनको रिलिफ मिला है वो अभी प्रेशर में काम ना करें तो इसी तरह के नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्क्राइब कीजिए थैंक यू, have a nice day, मिलते हैं अगले वीड